Welcome to Exotic Dine, this is me Swati. वैसे तो आपने बहुत तरह की chakli खाई होंगी जो कि मैदा, बेसन, आटे से बनी हुई होती है, लेकिन आज जो chakli मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसमें ना हमने बेसन यूज़ में लिया है, ना ही मैदा और ना ही किसी तरह का फ्लावर। ये एक इंस्टेंट chakli है जिसे जब मन चाहा तब बना लिया और ये टी टाइम स्नैक की तरह हम इसको यूज़ में लेते हैं। इसको मैंने बनाया है ब्रेड और आलू से। तो इसकी रेसिपी बहुत ही इजी सी है। यहाँ पर हमने ब्रेड ली है, दो बॉइल्ड आलू हैं, थोड़ी से मसाले और साथ में हरी मिर्च और अदरक। सबसे पहले मैंने जो स्लाइसेस लिए हैं इनके कॉर्नर्स को मैं रिमूव कर लूँगी और जितने भी स्लाइस लिए हैं सबके कॉर्नर्स रिमूव करने के बाद में हम उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। साथ दो बॉइल्ड आलू लिए हैं। बस इन दोनों चीज़ों को ही मिक्स करने से हम एक तरह का डो रेडी करेंगे और हमारी chakli बन करके रेडी हो जाएगी। अब जो स्लाइसेस के हमने कॉर्नर्स निकाल लिए थे उनको मैं छोटे-छोटे से टुकड़ों में कट कर लूँगी और इन टुकड़ों में तोड़ने के बाद इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। वैसे आप इसे चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं, दोनों पाम की हेल्प से आप मल करके इनका एक पाउडर जैसा बना सकते हैं और इस मिक्सी में करने के बाद इसका एक पाउडर जैसा फॉर्म हमको मिल जाएगा और इस पाउडर फॉर्म को मैं एक बाउल के अंदर ले लेती हूँ। अब इसी के साथ हमने जो मिर्ची और अदरक लिया था उसका हमको एक पेस्ट बनाना है। यहाँ पर मैं हरी मिर्च को काट लेती हूँ। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और उसी के साथ अदरक को भी मैंने काट लिया है और इसमें थोड़ा सा पानी मिला करके इसका मैंने एक पेस्ट बना लिया है। अब जो हमने बॉइल्ड आलू लिए थे उनको भी मैं इस ब्रेड के अंदर ग्रेट कर दूँगी। दोनों आलू को ग्रेट करने के बाद में हम इसके अंदर जो हमने मसाले लिए हैं वो मिला लेंगे। जैसे chakli में तिल पड़ते ही हैं तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर तिल मिक्स कर दिए हैं। जीरा जो कि एक टेबल स्पून जीरा है उसको मैंने मिक्स कर दिया है और साथ में लाल मिर्च, इसमें हमने हरी मिर्च ऑलरेडी डाली है पेस्ट, तो इसलिए हमने लाल मिर्च बहुत ज़्यादा नहीं डाली, आप चाहे तो बढ़ा सकते हैं। और साथ ही मैंने इसमें हल्दी डाल दी है और नमक, और इसके साथ में जो हरी मिर्च अदरक का पेस्ट हमने बनाया था वो भी मिक्स कर दिया है। और इसमें आधा चम्मच सिर्फ मैंने इसके अंदर तेल मिलाया है जिससे इसका डो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है और ये कुरकुरी बन जाती हैं। अब मैं इस डो को रेडी करने के लिए अच्छी तरीके से इसको नीट करूँगी। इसको नीट करते टाइम हमें किसी भी तरह का पानी यूज़ में नहीं लेना है क्योंकि इसमें आलू जो पड़ा है वो उसका ही मॉइस्चर से ये बहुत अच्छी तरह नीट हो जाता है। इसको हमको एकदम स्मूथ नीट करना है। जितना स्मूथ हम इसको नीट करेंगे उतना ही अच्छी हमारी chakli बन करके आएगी। ये देखिए हमारा आटा बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है और एकदम स्मूथ है। अब मैं इसके अंदर दो तीन ड्रॉप्स मैंने ऑयल और ले लिया है और उससे मैं एक बार आटे को वापस और ज़्यादा स्मूथ कर लूँगी। और ये हमारा chakli का डो बन करके रेडी हो गया है। ये देखिए ये बहुत ज़्यादा स्मूथ भी नहीं है और बहुत ज़्यादा कड़ा भी नहीं है। हमें इसी तरह का डो चाहिए। यहाँ पर मैंने ये chakli बनाने वाली मशीन ले ली है और इसको अंदर से मैंने ग्रीस कर लिया है और ये chakli का ही मैंने सांचा लिया है। उसको लगाने के बाद में हम आटे को इस के अंदर डाल देंगे और chakli बनाना शुरू कर देंगे। यहाँ मैं प्लेट की बैक साइड को हल्का सा ग्रीस कर लूँगी जिससे chakli उठाने में हमें बहुत ईजी हो जाएगा। अब धीरे-धीरे हम यहाँ पे chakli बनाना शुरू कर देंगे और आप चाहे तो साइज़ इसका बड़ा या छोटा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। मैंने इसको मीडियम साइज़ का रखा है। इनके कॉर्नर्स को जोड़ते हुए हम chakli को बना लेंगे। ये जो हम chakli बना रहे हैं ये इंस्टेंट chakli है, तो इसके डो को हमको रेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है। अब ये जो chakli बन करके रेडी हो गई है, ये बहुत ही डेलिकेट सी chakli है, तो हम इसको उठा करके धीरे से ऑयल में कर देंगे। और ऑयल में डालते टाइम आप याद रखिएगा, इसको हमको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही करना है। इसको हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं सेकना है, नहीं तो आपकी chakli ऊपर से लाल हो जाएगी और अंदर से ये पूरी तरह से नहीं सेक पाएगी। और इसे गोल्डन ब्राउन होते ही हम बाहर निकाल लेंगे। तो ये गर्मा गर्म क्रिस्पी एंड कुरकुरी सी chakli बन करके रेडी हो गई है, जो बनने में बहुत ही इजी होती है और खाने में बहुत टेस्टी होती है। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो please like, share and subscribe कीजिएगा। And thanks for watching.